आज का हमारा टॉपिक है create items in Monday dot com for new Elementor form responses. Elementor हमारा एक फॉर्म बिल्डर एप्लीकेशन है। हम चाहते हैं कि जब भी एलिमेंटर में कोई फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स का यूज करके Monday.com पे एक आइटम हो जाए क्रिएट, जो कि एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है। तो इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से एलिमेंटर और Monday.com के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके, जिस पर हमारा ट्रिगर होगा कोई नया फॉर्म सबमिशन रिसीव होना एलिमेंटर पे, और हमारा एक्शन होगा सेम डिटेल्स का यूज करके एक आइटम क्रिएट हो जाना Monday.com पे। तो आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे कि कैसे मैं पूरा ऑटोमेशन बना रहा हूँ।
तो आइए बनाते हैं आज एक ऐसा ऑटोमेशन Monday.com और Elementor फॉर्म के बीच में कि जैसे ही Elementor फॉर्म में हमको कोई फॉर्म रिस्पॉन्स रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स का यूज़ करके Monday.com में एक आइटम हो जाए क्रिएट। तो इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Monday.com और Elementor फॉर्म के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके। चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहाँ आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट एंड इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूज़र हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूज़र हैं तो क्लिक करें साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होगी Pabbly की ये पाँच मिनट एप्लीकेशंस। आज हमको यूज़ करना है Pabbly Connect का, क्योंकि आज हमको एक कनेक्शन बिल्ड करना है Monday.com और Elementor फॉर्म के बीच में कि जैसे ही Elementor फॉर्म में कोई फॉर्म रिस्पॉन्स रिसीव हो, कोई यूज़र फॉर्म सबमिट करे तो ऑटोमेटिकली उन डिटेल्स का यूज़ करके Monday.com में एक आइटम हो जाए क्रिएट। तो इन दोनों एप्लीकेशंस को हम इंटीग्रेट या कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect की मदद से। इसलिए क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे, और अब एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन हुआ है Pabbly Connect का डैशबोर्ड। हमको जाना है राइट हैंड साइड पे और क्लिक करना है क्रिएट वर्कफ्लो पे। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करते ही हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां हमें इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूँ create items in Monday dot com for new Elementor form responses. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। फिर क्लिक करना है हमको क्रिएट पे, और अब क्रिएट पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन हुई है ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज। इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो हमारा पूरा ऑटोमेशन है वो इन दोनों प्रिंसिपल्स और कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होता है। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन क्या होगी? आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी Elementor फॉर्म। Elementor फॉर्म में कोई फॉर्म रिस्पॉन्स रिसीव हो तो हम चाहते हैं उसकी पूरी डिटेल्स Pabbly Connect के पास कैप्चर हो जाए। फिर Pabbly Connect की मदद से हम Monday.com में आइटम कर देंगे क्रिएट। सबसे पहले चूज करते हैं हम हमारी trigger application Elementor. Trigger event पे हमको सेलेक्ट करना है न्यू फॉर्म सबमिशन। इसका मतलब एलिमेंटर के फॉर्म में जैसे कोई नया फॉर्म सबमिशन रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली हम चाहते हैं कि हमारा वर्कफ्लो का ट्रिगर रन करने लग जाए। ट्रिगर इवेंट सेलेक्ट करते ही यहाँ पे हमको दिया गया है एक वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना।
ये एज अ ब्रिज की तरह करता है एक्ट। तो आज वेबहुक यूआरएल हमारी मदद करेगा Elementor फॉर्म और Pabbly Connect के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करने में। तो ये वेबहुक यूआरएल हमको ऐसा करना है कॉपी, और आगे के स्टेप में आपको अब बताता हूँ। वैसे हमको यहाँ पे सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि कैसे हमको इस वेबहुक यूआरएल का यूज़ करना है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ। देखिए मैंने जैसे ही वेबहुक यूआरएल कॉपी किया, यहाँ पे लिखा आ रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स। मतलब ये वेबहुक यूआरएल हमको उस पर्टिकुलर फॉर्म में फिल करना है जिसका हमको रिस्पॉन्स करना है कैप्चर। तो चलते हैं Elementor फॉर्म के अकाउंट पे। आप देख सकते हैं ये है मेरा Elementor का अकाउंट और यहाँ पे मैंने बहुत सारे फॉर्म्स क्रिएट करके रखे हैं। इनमें से एक पर्टिकुलर फॉर्म हमको चूज करना है जिसका रिस्पॉन्स हम चाहते हैं कि वो कैप्चर हो जाए Pabbly Connect के पास। तो देखिए वो फॉर्म मैंने न्यू टैब पे ओपन करके रखा है। ये है हमारा form, create task in Monday dot com via this form. मतलब इस फॉर्म को हमको कनेक्ट करना है Pabbly Connect से। यही फॉर्म हम कनेक्ट करेंगे वेबहुक यूआरएल की मदद से। तो ये जो वेबहुक यूआरएल दिया है इसका यूज़ हम यहाँ पे करेंगे। तो मैं आपको बताता हूँ हमको कैसे इसका यूज़ करना है। देखिए टॉप पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा एडिट विद Elementor, इस पर आपको करना है क्लिक। तो देखिए पूरा फॉर्म हमारे सामने ओपन हो चुका है। ये फॉर्म हम करेंगे एडिट। ये पूरे फॉर्म को आप करें यहाँ से सिलेक्ट। ये आपके सामने लेफ्ट पे सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिख रहे होंगे आपको। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा वेबहुक का। वेबहुक पे आपको करना है क्लिक और इसके ऊपर आपको दिख रहा होगा एक्शन आफ्टर सबमिट। और यहाँ पे आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है वेबहुक। मतलब अगर मैं इसको आप हटा के आपको दिखाऊं तो देखिए आपके सामने ये पूरे ऑप्शन आ रहे होंगे। यहाँ से आपको चूज करना है वेबहुक। इसका मतलब ये फॉर्म जब जैसे ही सबमिट हो तो वेबहुक यूआरएल की मदद से इस फॉर्म का जो भी डेटा है वो हम चाहते हैं Pabbly Connect के पास हो जाए कैप्चर। इसलिए मैंने एक्शन आफ्टर सबमिट पे चूज किया है वेबहुक। और इसके नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा वेबहुक का। ये वेबहुक आप करेंगे ओपन तो देखिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा वेबहुक यूआरएल का। तो जैसा कि आपको याद होगा Pabbly Connect में हमको एक वेबहुक यूआरएल मिला था। यही वेबहुक यूआरएल आपको ऐसे करना है कॉपी, जाना है Elementor फॉर्म पे और इसको कर देना आपको यहाँ पे पेस्ट। इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से जो भी इस फॉर्म का डेटा है जो कैप्चर होगा वो Pabbly Connect के पास ऑटोमेटिकली चला जाएगा। इसलिए वेबहुक यूआरएल मैंने यहाँ पे कर दिया पेस्ट। फिर क्लिक करना आपको अपडेट पे। तो देखिए यहाँ पे हमने सेटिंग सक्सेसफुली कर दिया है। अब प्रीव्यू फॉर्म पे हम करेंगे क्लिक। अब देखिए आप जैसे ही इस फॉर्म को फिल करेंगे ऑटोमेटिकली इस फॉर्म का जो भी डेटा है वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आपको बताया था यहाँ पे लिखा है waiting for webhook response. Note पे देखिए क्या लिखा है, अब हमको उस एप्लीकेशन में लॉगिन करना है और एक टेस्ट सबमिशन करना है। तो चलिए चलते हैं Elementor के फॉर्म पे और इस फॉर्म को हम करते हैं फिल कुछ डमी डिटेल्स के साथ। मान लीजिए ब्लॉग टाइटल है digital marketing importance, date of completion मान लीजिए मैं इसको देता हूँ twenty third of May two thousand twenty three and status में हम कर देते हैं इसको वर्किंग ऑन इट. क्लिक करते हैं सेंड पे। तो देखिए हमारा सबमिशन सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब ये फॉर्म हमने सक्सेसफुली सबमिट कर दिया है। अब जैसे कि आप जानते हैं कि इस फॉर्म को हमने कनेक्ट किया था Pabbly Connect से, मतलब जैसे ही इस फॉर्म में कोई रिस्पॉन्स रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली वो रिस्पॉन्स कैप्चर हो जाना चाहिए Pabbly Connect के पास। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और वहाँ पे हम चेक करते हैं कि क्या यहाँ पे जो हमने डिटेल्स फिल करी है वो वहाँ पे कैप्चर हुई है या नहीं।
तो देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। फॉर्म का नेम था हमारे न्यू फॉर्म, स्टेटस था हमारा वर्किंग ऑन इट और ब्लॉग टाइटल था हमारा डिजिटल मार्केटिंग इंपॉर्टेंस। जैसा कि आप देख सकते हैं यही मैंने टाइटल दिया था digital marketing importance, date of completion and status में हमने रखा था वर्किंग ऑन इट. इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने Elementor फॉर्म और Pabbly Connect के बीच में एक ऐसा कनेक्शन बिल्ड कर दिया है कि जैसे ही Elementor फॉर्म में कोई नया फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स कैप्चर हो जाएंगी Pabbly Connect के पास। अब Pabbly Connect के पास जैसी ये डिटेल्स कैप्चर होंगी, इन्हीं डिटेल्स का यूज करके हम monday.com में एक आइटम कर देंगे क्रिएट। तो अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि हमारी होने वाली है एक्शन स्टेप। तो एक्शन एप्लीकेशन में हम चूज करेंगे Monday.com। Monday.com में हम एक आइटम क्रिएट करना चाहते हैं कि जैसे ही Elementor फॉर्म में कोई फॉर्म रिस्पॉन्स रिसीव हो तो वही डिटेल्स यूज हो जाए ऑटोमेटिकली और monday.com में एक आइटम हो जाए क्रिएट। इसलिए एक्शन इवेंट में हम सिलेक्ट करेंगे क्रिएट आइटम। अब क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे और monday.com के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। जाना है हमको ऐड न्यू कनेक्शन पे। ऐड न्यू कनेक्शन पे जाते ही ये हमसे मांग रहा है यहाँ पे एक टोकन। देखिए यहाँ पे हमको सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि हमको लॉगिन करना है monday.com के अकाउंट पे, फिर क्लिक करना है प्रोफाइल पिक पे, एडमिनिस्ट्रेशन, देन एपीआई टोकन। तो चलते हैं monday.com के अकाउंट पे, क्लिक करना है आपको प्रोफाइल पे, जाना है एडमिनिस्ट्रेशन पे। एडमिनिस्ट्रेशन पे जाते ही लेफ्ट हैंड साइड पे आपको ये सारे ऑप्शंस दिख रहे होंगे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा एपीआई का। एपीआई पे करना है हमको क्लिक। तो ये देखिए ये है हमारी पर्सनल एपीआई टोकन। ये एपीआई टोकन हम ऐसे करेंगे कॉपी, जाना है हमको Pabbly Connect पे और ये सेम एपीआई टोकन हमको यहाँ पे कर देनी है पेस्ट। अब मैं क्लिक करूंगा सेव पे। तो देखिए हमारा monday.com का अकाउंट Pabbly Connect से यहाँ पे हो चुका है कनेक्ट। अकाउंट कनेक्ट होते ही सबसे पहले हमको चूज करना है बोर्ड एंड देन ग्रुप। तो चलते हैं monday.com के अकाउंट पे, बैक टू वर्क स्पेस और देखिए मैंने यहाँ पे एक बोर्ड क्रिएट करके रखा है, new board Pabbly Connect team. यहाँ पे मैंने और भी बोर्ड्स क्रिएट करके रखे हैं like Zendesk, Salesforce details and new board Pabbly Connect team. मैं चाहता हूं कि जब भी Elementor फॉर्म से हमको कोई फॉर्म रिस्पॉन्स रिसीव हो तो वो जो डिटेल्स है उनसे यूज करके जो आइटम है क्रिएट हो रहा है वो इस पर्टिकुलर बोर्ड में होना चाहिए क्रिएट। मतलब new board Pabbly Connect team वाला जो बोर्ड है इसी बोर्ड में मेरे को वो आइटम करना है क्रिएट। और जो मेरी टीम है उस वो है मेरी content team task blogs to publish, मतलब इस पर्टिकुलर टीम के पास ही वो होना चाहिए असाइन। तो चलते हैं Pabbly Connect पे। सबसे पहले चूज करते हैं हमारा board, new board Pabbly Connect team, and जो ग्रुप है हमारा वो है content team task blogs to publish. एक और ग्रुप था हमारे सामने, देखिए एक और ग्रुप है वीडियो टीम टास्क, पर मैं इस टीम में वो आइटम क्रिएट नहीं करना चाहता, इसलिए मैंने जो टीम सिलेक्ट करी वो है कंटेंट टीम टास्क। बोर्ड है हमारा new board Pabbly Connect team और जो हमारा ग्रुप है वो है कंटेंट टीम टास्क। मतलब इस पर्टिकुलर बोर्ड और इस पर्टिकुलर ग्रुप में ही मैं आइटम करना चाहता हूँ क्रिएट। तो चलते हैं Pabbly Connect पे, ग्रुप और बोर्ड हमने कर लिया सिलेक्ट। फिर आता हमारा item name, person ID, status and date.
तो ये सारी फील्ड्स हम फिल करेंगे मैपिंग के थ्रू। इसका मतलब Elementor फॉर्म में जो हमको रिस्पॉन्स रिसीव हुआ था यही सारी डिटेल्स हम यहाँ पे कर लेंगे यूज़, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे ही आप इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे लिखा रहा है insert data from previous step. Elementor form हमारी प्रीवियस स्टेप भी थी, हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन भी थी। तो जैसे ही आप इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स हमको मिला था Elementor फॉर्म में वो पूरा रिस्पॉन्स आपको यहाँ पे हो जाएगा शो। यहाँ से हम मैप कर देंगे हमारे आइटम का नेम जो कि था डिजिटल मार्केटिंग इंपॉर्टेंस। तो ये था हमारा ब्लॉग का टाइटल। इसी सेम टाइटल से हम एक आइटम क्रिएट करना चाहते हैं Monday.com में, इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया मैपिंग का और आइटम नेम मैंने दिया है डिजिटल मार्केटिंग इंपॉर्टेंस। इसके बाद की जो फील्ड्स है ये सब छोड़ेंगे हम ब्लैंक, क्योंकि यहाँ पे लिखा है leave blank to ignore this field, क्योंकि ये मैंडेटरी फील्ड्स नहीं है इसलिए हम इस फील्ड को छोड़ेंगे ब्लैंक। फिर आता हमारे सामने स्टेटस, तो स्टेटस भी हम यहाँ पे कर देंगे। मैं वापस इसको करूंगा मैं open Elementor form submission, drop down पे करेंगे क्लिक, तो देखिए स्टेटस था हमारा वर्किंग ऑन इट। फिर आती है हमारे सामने डेट, तो डेट भी मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई 2023। तो देखिए पूरा डेटा मैंने यहाँ पे कर दिया मैप। अब हम यहाँ पे एक चीज़ सोच रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे मैपिंग का यूज़ क्यों किया है और ये मैपिंग होती क्या है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ मैपिंग एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है। यहाँ पे मैंने ये डेटा मैन्युअली टाइप इसलिए नहीं किया क्योंकि ये डेटा रह जाता हमेशा स्टैटिक अगर हम इसको मैन्युअली टाइप करते तो, पर क्योंकि यहाँ पे हमने मैपिंग का यूज़ किया है तो ये जो पूरा डेटा यहाँ पे हमने मैप किया है ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हमेशा होता रहेगा चेंज। इसका मतलब Elementor फॉर्म में कोई नया फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होगा, कोई नया आइटम नेम, कोई नया ब्लॉक का नेम हमको रिसीव होगा, स्टेटस भी डिफरेंट हो सकता है, डेट भी डिफरेंट हो सकती है। तो जो भी डेटा वहाँ पे हमको मिलेगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ज़्यादा ज़रूरी, क्योंकि ये जो पूरा ऑटोमेशन है केवल आपको एक बार सेटअप करना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा। जैसे ही Elementor फॉर्म में कोई नया डेटा हमको रिसीव होगा ऑटोमेटिकली वो डेटा यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट और monday.com पे एक नया आइटम हो जाएगा क्रिएट, वो भी सेम डिटेल्स के साथ। इसलिए मैपिंग करना होता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी। अब सिंपली मैं क्लिक करूंगा save and send test request पे, तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली monday.com पे यहाँ पे एक आइटम हो जाएगा क्रिएट। चलते हैं Pabbly Connect पे, क्लिक करते हैं save and send test request पे और देखिए यहाँ पे हमको इंस्टेंटली एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है, जो कि एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स है। इसका मतलब monday.com पे एक आइटम हो चुका होगा क्रिएट। तो चलते हैं monday.com पे और देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली आइटम क्रिएट हो चुका है डिजिटल मार्केटिंग इंपॉर्टेंस के नाम से। स्टेटस में दिखा रहा है वर्किंग ऑन इट और ये थी हमारी ड्यू डेट ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई 2023। इसका मतलब जो कनेक्शन हमने बनाया था Pabbly Connect पे इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में वो अच्छे से वर्क कर रहा है। सिंपली दो स्टेप पे हमने पूरा ऑटोमेशन क्रिएट कर दिया है, जिसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी Elementor फॉर्म में कोई नया फॉर्म सबमिशन रिसीव होना और हमारी एक्शन एप्लीकेशन थी monday.com में सेम डिटेल्स का यूज करके एक आइटम हो जाना क्रिएट।
और जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, इसका मतलब ये जो पूरा ऑटोमेशन है ये वर्क करेगा इंस्टेंटली। जैसे ही Elementor फॉर्म में कोई नया फॉर्म सबमिशन रिसीव होगा इंस्टेंटली monday.com पे एक आइटम हो जाएगा क्रिएट। तो अगर आप इस वर्क फ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहाँ आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.